हेलो फ्रेंड वेलकम टू वाल्ड उस्ताज दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप घर बैटके बगएर किसी इन्वेस्टमेंट के पैसे अंग कर सकते हैं सिर्फ आपको अपने वक्त से डेली के 2-5 मिंट निकालने होंगे जिसके जरीए आप अराम से डेली के अच्छे खासे पैसे यान कर सकते हैं और वो किस तरह तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें क्यूंकि इस चैनल पर मैं ऐसी बहुत सी वीडियो लाता रहता हूं और आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो वो वीडियो आप तक पहुशती रहेंगी सबसे पहले आपको ब्राउदर में जाने हैं और ब्राउदर में टाइप करना है newbucks.com अब आप देख सकते हैं आपके सामने ये newbucks का पेज़ खुल गया है ये newbucks एक ptc side है ptc का मतलब मैं आपको बता देता हूँ pay to click के मतलब आपको advertisement देखने होते हैं जिसके आपको पैसे मिलेंगी और ये website newbucks दुनिया की number one website है और लोग इससे अच्छे खासे पैसे अन करते हैं दुनिया में सब स्जादा लोग इसके दरिये पैसे अन करते हैं और आज मैं आपको इससे पैसे अन करने का तरीका बताऊंगा जिसके दरिये आप डेली के 5 से 10 डॉलर भी कमा सकते हैं सिर्व आपकी महनद के उपर है क्या आप महनद किस तरह करते हैं सिर्व आपको अपने डेली के 2 से 5 मिन्ट देने होंगे जिसके दर यह आप बहुत से पैसे आन कर सकते हैं सबसे पहले आपको अपना अकाउंट बनाना है आकाउंट बनाने के लिए आपको रिजिस्टर पर जाना है यहाँ देख सकते हैं यहाँ उपर लिखा है रिजिस्टर यहाँ आप क्लिक करेंगे वैसे मैं description में link दे दूँगा आप मेरे reference से join करेंगे तो मज़े भी कुछ फायदा हो जाएगा आप मेरे downline में आ जाएंगे अब यहाँ पर आपको username लिखना होगा, अपना password लिखना होगा, email address लिखना होगा सबसे पहले आपको अपनी id बनानी होगी, आईडी बनाने के लिए आपको username लिखना होगा यूजर नेम में आप अपना यहाँ पर बिखा गावा user name, आपको अपना username लिखना होगा यूजर नेम में जैसे कि आप facebook पर लिखता हैं वह username भी डाल सकते हैं जैसे Gmail का Account बनाते हैं उस वक आपको username लिखना होता है इस तरीके से आपको यहाँ पर भी username लिखना होगा आप username लिख सकते हैं यहाँ पर जाके फिर आपको अपना password लिखना होगा उसके बाद confirm password लिखना होगा और आपको अपना email डालना होगा जो आप current email यूज़ कर रहे हैं वो email यहाँ डाल दिएगा Gmail का, Hotmail का यह Yahoo का जो भी आप email यूज़ कर रहे हैं वो email यहाँ यहाँ पर डाल दिएगा और यहाँ पर आपको यह देख सकते हैं Peza, PayPal या Skrill यह payment method हैं जिसके जरी आपको इन payment method पर payment मिलेगी अगर आपका Peza का account बना हुआ है तो Peza का email address डाल दें PayPal का account बना है तो PayPal का डाल दें Skrill का बना हुआ है तो Skrill का डाल दें Skrill की वीडियो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं कि कैसे Skrill account बनाया जाता है और उसको कैसे यूज़ किया जाता है वो आप देख सकते हैं क्योंकि new box payment आप इन तीन method पर मंगा सकते हैं और जल्द में पेजा account बनाने का भी तरीका अपने channel पर डाल दूँगा उसके बाद refer में आपको लिखना है आप मेरा refer लिख सकते हैं इससे कुछ मुझे फायदा हो जाएगा और आपको भी इसका फायदा होगा तो new box वाले आपको अच्छा rate करेंगे कि आप किसी refer के थुरू आएं तो यहाँ पे आपको लिखना होगा k-u-r-r-a-m-b-a-i-g-0-1 यह मेरा refer link है अगर आप मेरा refer link डाल देंगे तो साथ-साथ मैं आपको समझाता भी रहूँगा कि आपको कोई परशानी होगी कि new box में जब भी आपको कोई मसला होगा तो आप मुझसे राप्ता करेंगे मैं आपको समझाता रहूँगा कि क्या करना है और आप उस तरीके से पैसे भी अराम से अन कर सकेंगे कोई भी मुश्किल होगी आपको तो आप मुझसे राप्ता कर लीजेगा यहाँ पर आपको date of birth डालनी है अपनी सही-सही date of birth डालिएगा यहाँ पर आप अपना जीज़े लिखाव है verification code यहाँ देख सकते हैं आप यह वाला verification code डाल दीजेगा आप यहाँ लिखाव है ZPLJQ यह आपको यहाँ पर fill करना होगा और यहाँ पर आपको tick assign पर click करना होगा और continue पर click कर दीजेगा यह fill मैं इसलिए खुद नहीं कर रहा क्यूंकि आपको एक बात साथ साथ बताते चलूं मेरा account पहले से बना हुआ है इसलिए मैं नहीं बना सकता क्यूंकि एक computer पर एक account बना सकते हैं new box की policy है यह और एक internet connection पर एक account बना सकते हैं अगर आप एक से जादा एक computer या एक internet connection पर account बनाएंगे तो new box वाले आपके दोना account seal कर देंगे मतलब ब्लॉक कर देंगे मतलब आप फिर कोई account पर भी काम नहीं कर सकते हैं तो इसलिए याद रखेगा आप एक computer और एक internet connection पर एक account create करें इसके बाद continue पर क्लिक कर दिजेगा जैसे आप continue पर क्लिक करेंगे आपकी email address पर जो आपने email address डाला होगा इस पर एक mail आएगी वहाँ से आप उसको verify कर दिजेगा वहाँ पर एक verification code होगा उसको copy कीजेगा वह verification code आप new box पर डालेंगे और आप उसके बाद login हो सकते हैं चले मैं आपको अपना account login करके दिखाता हूं कि इसको use कैसे किया जाता है user name में मैं अपना user name लिखूँगा यहां पर password डालूँगा मैं अपना यह देख सकते हैं यह login हो चुका है अब मैं आपको इसका बताऊंगा कि क्या तरीका है और किस तरह आपको इसको use करना है यहां देख सकते हैं यह लिखा है 1243 इस तरीके से आपके पास भी आएंगे advertisement क्योंकि daily के advertisement आते हैं वह आपको view करने होते हैं यहां मैं view पर click करूँगा advertisement पर यह देख सकते हैं मेरे सामने advertisement आ गए यह देखें आप यह सारे advertisement आप देख सकते हैं यहां orange तक advertisement है अब मैं आपको यह दिखाता हूँ कि इसको view कैसे करने ads को यह देखें मैं इस पर click करूँगा और यह red button है इस पर click कर दूँगा अब यह advertisement on होना शुरू हो जाएगा यह देखें यह लिखा है waiting for advertisement to load और यह देखें यहां पर यह advertisement load हो रहा है और यह एक advertisement validated हो गया है अब मैं इसको close कर दूँगा मतलब हमने यह advertisement view कर लिया है यह देखें आप यह एक हमने view कर लिया है अब यहां देख सकते है मेरी earning यहां पर show हो रही है यह dollar का sign बनावा है और यहां 0.012 लिखावा है अब मैं इस page को refresh करूंगा तो आप देखेंगा जो advertisement हमने view किया है उसकी earning भी इसमें बढ़ जाएगी यह देखें 0.013 मतलब हमने एक advertisement देखा है तो उसके earning हमें one point मिल गई है मतलब 0.012 से 013 हो गया है और यहां 12 लिखे वे थे अब देखें 11 लिखेंगे है क्योंकि हमने एक view कर लिया है यह देखें आपको खाली सा नदर आ रहा होगा इस तरीके के हमें रोधाना add क्लिक करने होगा और इसमें कोई ज्यादा time नहीं लगता मुश्किल से 2-5 मिट लगते हैं आप देख सकते हैं आपके सामने मैंने add view किया था वो कितनी टेजी से add view हो गया था मुश्किल से आपको 5 मिनट भी नहीं लगेंगे और आप add view रोधाना कर सकते हैं अब मैं आपको एक तरीका बता दूँ कि आप इसमें देजी से कैसे पैसे add कर सकते हैं आप यहां आपका user name होगा उस पे क्लिक करेंगे जैसे मैं अपने user name पे क्लिक करता हूं तो आप इस page पे आजाएंगे यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे लिखा हूँ है referral अब यह आपको मैं तरीका बता देता हूं यह referral पे आप क्लिक करेंगे तो आप यह referral पे चले आएंगे अब referral आप यह देख सकते हैं कि यहां पे आप यह लिखा हूँ है 3 यह होते हैं rented referral अगर जब आपके account में 0.60 जैसे अभी 0.01 थी है मेरे account में तो मैं यह पर्चेर नहीं करता जब मेरे account में 0.6 हो जाएंगे तो मैं तीन rented referral ले सकता हूं इस तरह आप भी ले सकते हैं और इसका फाइदा यह होगा जिससे आपको खुद बाखुद पैसे मिलते रहेंगे क्योंके वो rented referral back side पे खुद बाखुद काम करते हैं जिससे आपको पैसे मिलते रहेंगे इसका पूरा tutorial मैं अलग से बाद में बना दूँगा जिस पर मैं आपको समझा दूँगा तो किस तरीके से rented referral लेते हैं और उस पर काम किया जाता है अब ही मैं आपको एक असान तरीका एक और बता देता हूं आप यहां देख सकते हैं यहां लिखा हुआ है banner यहां बैनर पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहां देख सकते हैं referral link होगा यह link लिखा हुआ है यहां पर इसी तरह यह मेरा referral link है इस referral link से मेरे referral link से जो भी join होता है और फिर वो add देखता है तो उसके कुछ percent उसको तो earning मिलती है लेकिन साथ साथ कुछ percent मुझे भी मिलती है इसी तरह आप अपना referral link दूसरों को share करेंगे और आपकी referral link से कोई भी बंदा join होता है तो आपको उसके पैसे मिलेंगे जैसे के मैंने आपको बताया आप referral जितने जादा बनाएंगे उतनी जादा earning आपकी तेदी से होगी उसके दरिये कम से कम देली के 10 डॉलर कमा सकते हैं अभी करता हूं यह tutorial आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें ठैंक करेंगे